So welcome back everyone, welcome to our YouTube channel. My name is Sayan Ghosh. चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, जहां पे हम स्टडी करने वाले हैं कि कल के दिन NIFTY प्लस BANK NIFTY में किस टाइप का ट्रेड प्लान हो सकता है। साथ ही साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे जो स्टॉक्स हमने स्विंग ट्रेडिंग के लिए लिया था और इस वीडियो में डिस्कस किया था, कौन से स्टॉक अभी अच्छे बाइंग लेवल पर आ गए। ठीक है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना, सब कुछ डिस्कस करने वाला हूँ। आ, सबसे पहले BANK NIFTY को ऑब्जर्व करेंगे, यहाँ पे क्या चल रहा है। एक बार पूरा प्राइस एक्शन चेक करो। पीछे से यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि मार्केट कंटिन्यू डाउन ट्रेंड आ रहा था, right, continue market down trend आ रहा है। अब नीचे आके इस लेवल पे बार बार हैमर कैंडल फॉर्मेशन हो रहा है, कहीं ना कहीं यहाँ पे बायर्स एंट्री कर रहे हैं, राइट। अब एक 15 मिनट टाइम फ्रेम देखेंगे BANK NIFTY का आज का, और लास्ट एक दो दिन का ऑब्जर्वेशन करते हैं। अच्छी तरह से देखिए वो क्या रहा है, पहले मार्केट गिर रहा है, फिर बाइंग आ रहा है, फिर गिर रहा है, फिर बाइंग आ रहा है। ये हमारा था 16 तारीख का। 17 तारीख को क्या हुआ, लास्ट फ्राइडे मार्केट पहले गिरा फिर बाइंग आया। आज ही वही हुआ, मार्केट पहले डाउन ट्रेंड था, फिर अगेन यहाँ पे बाइंग हमें देखने को मिला। दैट मीन्स कहीं ना कहीं यहाँ पे सेलर जितना एग्रेसिवली सेल करने का कोशिश कर रहा है वो लास्ट में निकल जा रहा है। तो अब जैसे ही मार्केट नेक्स्ट दिन ओपन हो रहा है, न्यू टाइप का मूवमेंट आ रहा है। तो अभी क्या चांसेस है, मुझे भी देखने का ऐसा लग रहा है कि अभी एक दो दिन ऐसे टाइप का सिनेरियो चलने वाला है। अगर कल के दिन मार्केट में ह्यूज गैप ओपनिंग होता है, अगेन यही सिनेरियो होगा, मार्केट नीचे आएगा, टाइम पास करेगा, फिर ऊपर जाएगा, ऐसे करते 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 फिर मार्केट अप ट्रेंड बनाएगा। तो अभी यहाँ डेली टाइम फ्रेम में अगर आपको कोई पोजीशन लेना है, अगर आपको कोई ऑप्शन बाय करना है या पुट ऑप्शन शॉर्ट करना है, किस लेवल के ऊपर कर सकते हो, तो यहाँ पे एक लेवल मार्क करके रखिए 39,900 लेवल। अगर आपको डेली कैंडल कोई भी ग्रीन कलर का मिलता है जो 39,900 के ऊपर क्लोजिंग देता है, तो डेफिनेटली आप एक कॉल बाइंग या पुट शॉर्ट का सिनेरियो देख सकते हो फॉर वीकली पर्पस में। इंट्राडे का बात नहीं कर रहा, आप होल्डिंग के लिए बैठ सकते हो। अपसाइड में आपका टारगेट ये लेवल होगा 41,500 के आसपास। स्टॉप लॉस बहुत ही छोटा होने वाला है, 900 पॉइंट का स्टॉप लॉस, और मूवमेंट अच्छा खासा ऊपर आने वाला है। ठीक है, तो ये तो हमारा हो गया वीकली का। अब क्विकली आज का परफॉर्मेंस देखते हैं। आज का हमने क्या एनालिसिस किया था, मैंने कहीं ना कहीं कल आपको बोला था कि अगर मार्केट में गैप डाउन ओपन होता है तो प्राइस एक्शन चेक करना है। तो मार्केट में कुछ ज्यादा गैप डाउन ओपन हो गया, तो प्राइस एक्शन हमने क्या चेक किया, फर्स्ट कैंडल थोड़ा नीचे आया, हमने एनालिसिस किया था कि अगर नीचे आता है तो भाई यहाँ तक का टारगेट मिलेगा, तो वो टारगेट हमें दो बार मिला। मार्केट ऊपर गया, सेम आज के ओपनिंग लेवल से रेजिस्टेंस लिया, फिर मार्केट नीचे आया, टाइप ऑफ ट्रिपल बॉटम बनाया, फिर मार्केट ने ब्रेकआउट दिया, तो अगेन बाइंग तो यहाँ पे आया। अब कल का सिनेरियो क्या होगा, देखो तीन टाइप का ओपनिंग हम सबको पता है, मार्केट में तीन टाइप का ओपनिंग होता है, गैप अप साइड से गैप डाउन।
अब यहाँ पे जस्ट बिकॉज लास्ट में सेलर एंट्री की है, अगर लकीली कल मार्केट डायरेक्ट 400 पॉइंट 300 पॉइंट गैप ओपनिंग होता है, कहीं ना कहीं यहाँ ओपन होता है, तो अगेन हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा, क्योंकि मार्केट में अभी बायर्स ज्यादा एग्रेसिवली नहीं बैठेंगे कि होल्ड नहीं करेंगे इतना जल्दी, वो वेट करेंगे प्रॉपर लेवल का। अगर हमें गैप ओपनिंग मिलता है, चुपचाप हमें ऑब्जर्व करना है फर्स्ट फाइव मिनट कैंडल या फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल, जैसे यहाँ पे था, जैसे उसका लो ब्रेक होता है हम सेलिंग के लिए बैठेंगे। अब यहाँ पे ज्यादा टारगेट मत एक्सपेक्ट करना, हम 39,400 का लेवल एक्सपेक्ट कर सकते हैं डाउन साइड में। अगर इसके नीचे मार्केट आता है, कुछ ऐसा पैटर्न बनाता है, ठीक है, कुछ इसके नीचे आता है, कुछ ऐसा पैटर्न बनाता है जैसे यहाँ पे हमें देखने को मिला, नीचे आया फिर यहाँ पे रिजेक्शन लिया फिर वापस आया, तो वैसे अगर यहाँ भी बनता है तब हम यहाँ अगेन आज का जो डे लो था वहां तक का टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ह्यूज टारगेट एक्सपेक्ट मत करना, जब तक मार्केट इस लो को ब्रेक ना करे तब तक बहुत ज्यादा फॉलिंग नहीं आएगा। चांसेस आर देयर कि मार्केट एक दो दिन के अंदर वापस साइडवेज हो सकता है, ठीक है। ये तो हमारा गैप अप का सीन था। अगर हमने देखा कि मार्केट यहीं कहीं ओपन हो रहा है, अब हर बार की तरह मार्केट खुलते जो फॉल करेगा ऐसा सीन नहीं है, ऑब्जर्व करना है। अपसाइड में 39,450 के ऊपर मार्केट जा रहा है कि नहीं, और डाउन साइड में 39,200 के नीचे मार्केट जा रहा है कि नहीं। 200 मतलब ये वाला लेवल, तो यहाँ पे एक लेवल है, यहाँ एक लेवल। अगर साइडवेज मार्केट ओपन होता है, वेट एंड वॉच करना, 39,450 के ऊपर जाता है तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। 39,700 एक टारगेट होगा, 39,900 एक टारगेट होगा, तो 40,000 एक टारगेट हो सकता है, राइट। अगर सेलिंग के लिए बैठना है, सेलिंग के लिए कब बैठेंगे, 39,200 लेवल ब्रेक होता है तो एक छोटा सेल अपॉर्चुनिटी देखेंगे अप टू दिस लेवल, ये हमारा है 38,980 लेवल या 39,000 लेवल आप पकड़ सकते हो, 39,000 लेवल। अगर ये ब्रेक होता है तो फर्दर फॉल आएगा। ओके, चलो अब देखते हैं अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ ओपन होता है, तब क्या करना है, तब ट्रेड अवॉइड करना है, ठीक है। मार्किंग कर लेना आज का डे लो और आज का डे हाई, जब तक ये रेंज ना ब्रेक हो जाए गैप डाउन ओपनिंग के बाद तब तक कोई ट्रेड मत करना, मार्केट मैक्सिमम चांस होगा साइडवेज आने का। तो गैप डाउन के केस में कोई ट्रेड प्लान नहीं करेंगे, गैप अप के केस में ट्रेड प्लान कर सकते हैं। साइडवेज के केस में लेवल सबको बता दिया किस लेवल के बाद बाय सेल करना है। ये तो हमारा था bank NIFTY, राइट। अब आगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगेन रिक्वेस्टेड है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो लाइक जरूर करना, चैनल सब्सक्राइब जरूर करना, और टेलीग्राम है तो टेलीग्राम ज्वाइन जरूर कर लेना, लिंक आपको मिल जाएगा। अब क्विकली NIFTY को देखते हैं। NIFTY यहाँ पे क्या कर रहा है, देखो NIFTY कंटिन्यू इस लेवल के आसपास हैमर कैंडल बना रहा है, एक दो तीन continue hammer type of candle है, मतलब कहीं ना कहीं बायर से यहाँ पे एंट्री कर रहा है। अब ऐसा नहीं कि ये बस ये पे बाय कर लो, नहीं, यहाँ पे कंफर्मेशन आने दो, एटलीस्ट 17,200 के ऊपर NIFTY को सस्टेन करना दो, तब जाके यहाँ पे हम कोई होल्डिंग का कोई ट्रेड ले सकते हैं। जो यहाँ पे ऑप्शन सेलर्स है, आप लोग क्या कर सकते हो, अगर एक भी कैंडल आपको मिलता है 17,200 के ऊपर, आप दो तीन वीक पुराना मतलब फार ओटीएम, मैं अगर फार एक्सपायरी की बात करूँ, फार ओटीएम नहीं, फार एक्सपायरी की बात करूँ, तो आप यहाँ पे शॉर्ट स्ट्रैंगल बना के बैठ सकते हो। Chances will be huge, market धीरे धीरे ऊपर जाएगा और शॉर्ट स्ट्रैंगल बनाते हो तो प्रीमियम देख के ट्रेड करना है। ऐसा नहीं कि जो बहुत ज़्यादा दूर का पॉइंट ले लिया, बीस रुपए का एक ऑप्शन ले लिया, वहाँ पे चालीस रुपए का ऑप्शन ले लिया, ऐसा नहीं, सिमिलर प्रीमियम लेना, राइट। तो चलो अब आगे बढ़ते हैं। आज का यहाँ पे NIFTY का trade प्लान हमने क्या किया था, हमने प्लानिंग किया था कि अगर ये लो ब्रेक होता तो डेफिनेटली मार्केट डे लो तक आएगा प्रीवियस डे का। वही हुआ, मार्केट स्लो एंड स्टडी नीचे आया। यहाँ पे दो टाइप का एंट्री हमने मिला था, एक तो सुबह सुबह एंट्री यहाँ मिला था मुझे, फिर मार्केट अगेन नीचे आया, फिर यहाँ से रिजेक्शन दिया, फिर ये एंट्री मिला, फिर अगेन मार्केट ने साइडवेज होकर ब्रेकआउट दिया। एक ट्रेड यहाँ पे हो सकता था जो हमने नहीं लिया, मगर ये आया क्यों, ये मूवमेंट आया क्यों? ये मूवमेंट इसलिए आया क्योंकि यहाँ पे जो सेलर्स थे ना उनको मार्केट ने भगा दिया, उनको मार्केट ने एग्जिट करा दिया, जिसको हम बोलते हैं, इस टाइप का सिनेरियो को हम बोलते हैं शॉर्ट कवरिंग। हमें शॉर्ट कवरिंग देखने को मिला है। ऐसा नहीं कि न्यू बायर्स एंट्री की है, न्यू बायर्स होंगे बहुत कम होंगे, बट यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग का चांसेस बहुत ज्यादा है, ठीक है। अब क्या यहाँ पे एग्जैक्टली हम कल भी बाइंग करेंगे, वेट एंड वॉच करना कहाँ पे ओपन होता है। देखो तीन टाइप का ओपनिंग हमें पता है, तीन टाइप का ओपनिंग पता है, गैप अप, साइडवेज और गैप डाउन। तो यहाँ पे अगर गैप अप ओपनिंग होता है, डायरेक्ट मार्केट 17,100 के पास ओपन होता है, तो भाई जैसे ही फर्स्ट कैंडल लोग ब्रेक करता है अगेन सेलिंग के लिए बैठ जाएंगे। 100 पॉइंट का पूरा फॉल नीचे मिलेगा, 17,000 का आपका टारगेट होगा। अगर इसके नीचे फर्दर मार्केट आता है और ऐसा कोई पैटर्न बनाता है, अगेन डे लो का आपका टारगेट होगा, मार्केट अच्छी तरह नीचे आ सकता है। ये था गैप अप का सीन। बस देखना है कि 17,000 अच्छी तरह ब्रेक कर जाए। अगर मार्केट यहाँ के टाइम पास करता है तो अगेन मार्केट साइडवेज होके फिर अपसाइड भी जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे बायर्स थोड़ा एग्रेसिव हो रहे हैं। जैसे अभी का मार्केट हो रहा है, पहले गिरता है फिर ऊपर जाता है, गिरता है फिर ऊपर जाता है, तो कल भी यही सीन होगा। अगर मार्केट 17,000 में रुका तो यही होने वाला है, मार्केट रुकेगा, टाइम पास करेगा, फिर ऊपर भाग जाएगा, सेलर्स बाद में एग्जिट एंट्री करेंगे यहाँ पे, ठीक है, नहीं सेलर्स बाद में एग्जिट करेंगे, बायर्स एंट्री करेंगे, राइट। ये तो हो गया गैप अप का सीन। अगर हमने देखा कहीं ना कहीं मार्केट इस रेंज के आसपास ओपन हो रहा है, थोड़ा डाइसी सिनेरियो हो सकता है। अपसाइड में एक लेवल मार्क कीजिए 17,030। अगर मार्केट यहाँ का ही ओपन होने के बाद 17,030 को ब्रेक करता है, इमीडिएट कॉल बाइंग को बैठ सकते हैं। हमारे अपसाइड में टारगेट होगा 17,100, 17,140 और 17,180 लेवल आपका अपसाइड में टारगेट होगा, राइट। अगर हमने देखा नीचे की तरफ 16,930 लेवल ब्रेक हो रहा है, 16,930 कहीं ना कहीं यहाँ पे है। अगर ये लेवल ब्रेक हो रहा है तो अगेन यहाँ पे सेलिंग के लिए बैठ सकते हैं, मगर उसके लिए ओपनिंग ध्यान रखना, ओपनिंग यहाँ कहीं होना चाहिए। अगर फर्स्ट 5 मिनट कैंडल ब्रेक होता है तो एक सेल का ट्रेड मिलेगा अप टू दिस टारगेट। अगर वो ब्रेक होता है तो नीचे की तरफ 16,800 पे दूर नहीं है, राइट। ये तो हो गया गैप अप और साइडवेज का। अगर हमने देखा कि market direct gap down open हो रहा है, अगर यहाँ कहीं ओपन होता है 16,900 के आसपास, मैं ट्रेड अवॉइड करूंगा। मगर हमने देखा कि मार्केट कुछ ज्यादा गैप डाउन ओपनिंग, कहीं ना कहीं 150 पॉइंट गैप डाउन ओपनिंग हो रहा है यहाँ पे, जिसका चांसेस फिलहाल अभी कम लग रहा है। अगर होता है वेट एंड वॉच करेंगे, खुलते ही सेल नहीं मारना है, खुलते वेट एंड वॉच करना है, कोई प्राइस एक्शन बनता है, लो ब्रेक करता है तब सेल करना। सिंगल कैंडल में सेल मत करना, क्योंकि अगर मार्केट आपको सेलिंग दिखाएगा सिक्सटीन एट हंड्रेड टच करेगा फिर वापस भागेगा, ठीक है। एक गैप डाउन के सीन में है, तो ऐसे मत करना, प्राइस एक्शन बनने देना, मार्केट में ट्रैप होने देना लोग जिनको, उसके बाद यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हो, राइट। अगर गैप डाउन के सीन में मैं बाइंग ही देखने वाला हूँ, मैं फर्दर सेलिंग नहीं देखूँगा, क्योंकि बार बार मार्केट सेलिंग करके बाद में बाइंग कर रहा है, राइट। तो अब इसके बाद हम डिस्कस करते हैं हमारे कुछ स्टॉक्स जिनको हमने पहले डिस्कस किया था लास्ट वीक में, लास्ट सैटरडे। कोई कौन से ऐसे स्टॉक है जिनको हम अभी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं प्लस एंट्री बना सकते हैं। जस्ट ये मैं एनालिसिस दे रहा हूँ, मैं कोई यहाँ पे नहीं बोल रहा कि जाओ अभी खरीद लो, बस एनालिसिस पोस्ट कर रहा हूँ। हमने यहाँ पे केपीआईटी डिस्कस किया था, इसने बहुत अच्छा क्लोजिंग यहाँ पे दे दिया, एक पॉसिबल एंट्री हो सकता है यहाँ पे। आप यहाँ पर अगर आपने एनालिसिस देखा तो यहाँ पे एंट्री किया होता, आपका टारगेट कहीं ना टारगेट बोल रहा हूँ, टारगेट तो अपसाइड है ही, आपका एसएल यहाँ बैठने वाला है, राइट। और भी कुछ स्टॉक है जिन्होंने एंट्री दिया है, सनफ्लैग। अब सनफ्लैग का एक प्रॉब्लम था, इसने सुबह बहुत अच्छा मूवमेंट दिया, सेवन परसेंट का मूवमेंट आया था, मार्केट खोलते ऊपर भागा था 151 के ऊपर। हमारे एक स्टूडेंट, स्टूडेंट नहीं बोलूंगा, आप में से एक सब्सक्राइबर ने भेजा था चार्ट, बहुत अच्छा मूवमेंट मिला। अगर इंट्राडे में यहाँ पे कुछ कैप्चर किया तो जरूर मुझे चैट में बताना, कमेंट सेक्शन में बताना कि आपने इसमें ट्रेड किया था कि नहीं किया। देखिए अभी यहाँ पे फर्दर ट्रेड नहीं है, अभी ट्रेड मत करो, बहुत अच्छा कैंडल नहीं बना है। होगा क्या, मार्केट नीचे आएगा, इस लेवल को टच करेगा, फिर ऊपर जाएगा। अगर तब ऊपर जाता है तब ट्रेड लेंगे, अभी फिलहाल नहीं लेंगे। एक और स्टॉक है Pidilite industry. Pidilite industry daily time frame बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया, जिसको हमने रखा था वॉच लिस्ट में। अब देखो ये बताया नहीं था मगर इसको वॉच लिस्ट में रखा गया था, तो इसने बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया। अब इसको यहाँ पे एक एंट्री बन सकता है, पॉसिबल एसएल आपका यहाँ होगा आज के कैंडल के नीचे, और अपसाइड में आप वन इस टू टू का टारगेट सेट कर सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक है गोदरेज सीपी, यहाँ भी इसने बहुत अच्छा मोमेंटम दे दिया, वो जो रेंज था इसने ब्रेकआउट दे दिया, तो अगेन यहाँ पे एक एंट्री बनता है। अब स्टॉप लॉस आपको एटलीस्ट 925, 926 के आसपास रखना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट अगर फेक ब्रेकआउट करता है यहाँ तक आएगा फिर ऊपर जाने की कोशिश करेगा। अगर हमने देखा कि 940 के नीचे आ गया, 930 के नीचे आ गया तो कैंसिल आउट कर सकते हो, मगर अगर नहीं आता है तो अच्छा खासा मूवमेंट कर सकता है। तो ये कुछ स्टॉक थे, अगर आपने स्टॉक को फॉलो किया तो आप एंट्री जरूर बनाया होगा, कमेंट में मुझे जरूर बताना कौन से स्टॉक में आपने एंट्री किया था। तो आज का वीडियो मैं यहीं तक रखता हूँ। अगर आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो क्विकली ज्वाइन कर लेना। अगर टेलीग्राम अच्छा लग रहा है तो वीडियोस को यहाँ पे जो पोस्ट आते हैं थोड़ा लाइक फाइक कीजिए, हमें थोड़ा पता चलेगा कि आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.